हेलो, फर्स्ट ईयर के physical geography student, good morning. आज आपको Globe पर भू संतुलन भू संतुलन का समायोजन, यानी Globe पर जो ये धरती का जो संतुलन है किस प्रकार समायोजित है, इस बारे में बताया जाएगा। मोटे तौर पर भूतल पर लगभग संतुलन पाया जाता है। पूर्ण संतुलन की स्थिति में न तो पहुँच ही पाते हैं, न ही बनी ही बने ही रह सकते हैं, क्योंकि आकस्मिक एवं सार्वभौमिक शक्तियाँ तथा समतल स्थापक शक्तियाँ इसमें निरंतर परिवर्तन लाती रहती हैं। भूगर्भ में मैग्मा का प्रवाह एवं वहाँ की आकस्मिक घटनाएँ भी असंतुलन की स्थिति विकसित करती रहती हैं। जब भी जहाँ भी एक स्थान से अनाच्छादन या अन्य कारणों से पदार्थों का स्थानांतरण होकर अन्यत्र जमाव होगा तो निरंतर जमाव वाले स्थानों की ओर ये भूगर्भ में मैग्मा का प्रवाह दबाव घटने से होने वाले रिक्त स्थान की ओर होने लगेगा। निरंतर अपरदन होते रहने से ऐसी क्रिया कई बार लंबे समय तक भी रुक रुक कर जारी रह सकती है। इसी के प्रभाव से कभी-कभी ऐसा महसूस होता है मानो पर्वत पुनः ऊपर उठ रहे हों। इसी प्रकार भू संतुलन न तो कोई विशेष शक्ति है, न एकाएक क्रियाशीलता ही है। ये तो भूतल के किसी भी भाग में असंतुलन की दशा होते ही स्वतः क्रियाशील होने वाली लाक्षणिक स्थिति है। भू संतुलन स्थिति में क्रियाशील भूकंप, भूस्खलन व ज्वालामुखी जैसी स्थानीय व आपात घटनाएँ होने पर स्थानीय रूप से सुधार होना आवश्यक हो जाता है, जबकि पर्वतीय भागों में बड़े पैमाने पर अनाच्छादन के प्रभाव से भू संतुलन की दशा का समायोजन प्रादेशिक स्तर पर होना अनिवार्य है। होम्स ने इसे विश्वव्यापी घटना मानते हुए संक्षेप में अच्छी तरह समझाया है।
आज से 20-25 वर्ष पूर्व जब बड़े पैमाने पर हिमयुग की समाप्ति व महाद्वीपों में बर्फ़ पिघलना एवं सभी महासागरों के जल स्तर में विश्वव्यापी 60 मीटर की वृद्धि हुई तो हिम भार से मुक्त होने से भी महाद्वीप का तल अनेक स्थानों या प्रादेशिक रूप से ऊपर उठने लगा। जब महासागरीय तल के नीचे से दबाव के प्रभाव से मैग्मा प्रवाह महाद्वीपों की ओर हुआ होगा। भू संतुलन की स्थिति को समझने में त्रिकोण मितीय स्टेशनों की स्टेशनों की स्थापना की जाँच में प्रयुक्त पेंडुलम एवं शीर्ष रेखा का झुकाव, जो कि गुरुत्वाकर्षण को भी समझता है, समझाता है, विशेष सहायक माने जाते हैं। प्रोफेसर मीनेज ने ऐसे ही पेंडुलम व्यवस्था के सर्वेक्षण द्वारा विभिन्न महाद्वीपों के अनेक प्रदेशों की भू संतुलन व्यवस्था की जाँच की तथा पाया कि हिंद महासागर का अधिकांश भाग एवं भूमध्य सागर का बड़ा भू भाग संतुलन की अनुकूल स्थिति में है। मीनेज के अनुसार भारत में भू संतुलन की स्थिति की एक विचित्र विशेषता है, क्योंकि इसके पास के हिंद महासागर में तो भू संतुलन की स्थिति पाई जाती है। इसी प्रकार आर्थर होम्स महोदय ने भूगर्भ में घनत्व व्यवस्था के वितरण स्वरूप को भूकंप लहरों से प्राप्त प्रमाणों के आधार पर समझाया। इस प्रमाणों के आधार पर कम घनत्व या सियाल परत की मोटाई पर्वतीय भागों में 40 से 50 किलोमीटर तक एवं समायोजन के कारण कहीं-कहीं इससे भी गहरी तक पाई जाती है, जबकि मैदानी भागों के नीचे सियाल परत की मोटाई इससे लगभग आधी रह जाती है। महाद्वीपीय चबूतरे से महासागरीय नितल के पास सियाल परत की मोटाई और भी घटकर आठ से बारह किलोमीटर मध्य ही पाई जाती है। यही नहीं, अगाध महासागरीय मैदानों एवं महासागरीय गर्तों में तो सियाल की परत की मोटाई नाममात्र की ही रह जाती है। भूतल पर संतुलन बनाए रखने के लिए ही ऊँचे पर्वतीय भागों के हल्के पदार्थ काफ़ी गहराई तक सियाल की पट्टियाँ गुंबदाकार जमा में फैले रहते हैं, जिससे वहाँ की भारी चट्टानें अन्यत्र स्थानांतरित रहती हैं, जबकि निचले भाग कम गहराई पर समस्थिति में बने रहते हैं। वहाँ पर अधिक घनत्व वाले पदार्थ कम गहराई पर ही पाए जाते हैं। होम्स ने स्पष्ट किया कि यद्यपि स्थानीय रूप से आदर्श समस्थिति या भू संतुलन की दशा कुछ समय के लिए पाई जा सकती है, किंतु सभी स्थान पर हमेशा के लिए नहीं रह सकती। भूतल पर स्थिति अनेक स्थानों की असंतुलन की स्थिति भी भूगर्भ में आकस्मिक शक्तियों की क्रियाशीलता व विकास के लिए सहायक रहती है। इस प्रकार होम्स ने भी इस व्यवस्था के बारे में बहुत कुछ बताया है। अब आपको जैसे मैकेंजी महोदय ने आगे बताया है कि भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में महाद्वीप, भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में पेंडुलम की शीर्ष रेखा का विचलन विश्व के किसी भी अन्य भाग से सबसे अधिक चौंकाने वाला है। यही नहीं, सिडनी ब्राड महोदय ने तो यहाँ तक कहा है कि भारतीय पिंड के नीचे जितना अधिक मैग्मा या क्षितिजीय अपवाह एवं विचलित होने की दशा पाई जाती है, उतना अन्यत्र कहीं नहीं मिलता। फिर उन्होंने बोला आगे जाके, एक और तो हिमालय व तिब्बत के नीचे काफ़ी गहराई तक, एक और तो हिमालय व तिब्बत के नीचे काफ़ी गहराई तक बड़े पैमाने पर, बड़े पैमाने पर घनत्व के पदार्थ का विस्तार है। वहीं बड़े मैदान के नीचे, वहीं बड़े मैदान के नीचे एवं संलग्न उत्तरी पठारी भाग के नीचे, बड़े मैदान के नीचे संलग्न उत्तरी पठारी भाग के नीचे कम गहराई पर अधिक घनत्व के पदार्थ मिलते हैं। इसे शीर्ष रेखा का, शीर्ष रेखा का उत्तर की ओर के विचलन की स्थिति का पता नहीं चल पाता, क्योंकि शीर्ष रेखा का उत्तर की ओर विचलन है, इसलिए इसकी शीर्ष स्थिति का पता नहीं चल पाता। इससे विचित्र तथ्य यह है कि दक्षिण की ओर शीर्ष रेखा का झुकाव, इससे भी ज़्यादा विचित्र स्थिति ये बताई है कि दक्षिण की ओर शीर्ष रेखा का झुकाव दक्षिण के पठार की ओर न होकर सागर की ओर है। जैसे दक्षिण का पठार है अपना, उसके बारे में बता रहे हैं जो आप जब थर्ड ईयर में जाएंगे, आप भारत का भूगोल पढ़ेंगे, जब आप देखेंगे कि शीर्ष रेखा का झुकाव दक्षिण के पठार की ओर न होकर के सागर की तरफ है, यानी ढाल सागर की तरफ है। आप देखिए इसके अंदर कितनी विचित्र बात कही है उन्होंने। ऊपर ही बोला है उसने, दक्षिण की ओर शीर्ष रेखा का झुकाव दक्षिण के पठार की ओर न होकर सागर तट की ओर है। संभवतः दक्षिणी भारत में पिछले कुछ दशकों में ऐसे असंतुलन के कारण ही, ऐसे असंतुलन के कारण ही विवर्तनिक कारणों वाले भूकंप आए हों। जैसे लातूर का भूकंप आया आपका है जो इधर है, जो आपको सूरत में आया था 1905 के अंदर, नहीं 2005 में, सॉरी, लातूर में आया है, महाराष्ट्र के अंदर आया, आपको बात बताऊं तो ये जो दक्षिण का पठार है इसको अंदर भी संभवतः है असंतुलन की स्थिति में इस तरह के ये जो प्लेट विवर्तन के कारणों से जो भूकंप आए हो, ये हो सकता है उसी के कारण हो। धन्यवाद।